हलो डियर स्टुडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे बच्चो आज का ये जो वीडियो है वो आपके 2024 के बोर्ड इग्जामनेशन के most important है आज आप हिंदी, जो आपका सम्मान ने हिंदी का पेपर होता है वो एक्जाम में जैसा होगा same to same model paper मैं आपके लिए लेकर के आए हूँ same to same paper ऐसा ही आएगा ये जो 2024 में बोर्ड इग्जाम होने वाला है वो paper आप अभी देख लीजे क्योंकि ये paper ऐसा ही आने वाला है सब कुछ, कैसे आएगा, क्या आएगा, खंड कर, पूरा सब जानकारी यहां पे मैं आपके लिए पूरा paper ही लेकर के आए हूँ है बचो ठीक है और मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आपको कैसे कैसे क्या क्या करने को मिलेगा क्या क्या देखेंगे आप exam में आप exam से पहले ही अभी देख लेंगे मतब exam का पे आपका फरवरी में है लेकिन आपको हिंदी का paper कर प्रवाइड हो जा रहा है अभी इसी मन्त यानि October में ही मिल जा रहा है तो October 9 बर तक अगर आप देख ले रहे हैं तो आप अपनी पूरी strategy के साथ हिंदी में 95 प्लस तक भी ला सकते है बचो तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहली बात तो हमारा जो हिंदी है समानने हिंदी यह जो होगा पूरे-पूरे 100 नंबर का होगा यहां पे देख सकते हैं आप पुर्णांग 100 नंबर लिखा हुआ है और टाइम कितना होगा तो 3 घंटे 15 मिनट पहली बात तो यह 15 मिनट बच्चो को प्रश्ण पत्र पढ़ने के लिए दिये जाएंगे बच्चो आपको इस टाइम का यूटिलाइजेशन करना होता है आपको यह 15 मिनट पेपर को एकदम पढ़ लेना होता है उससे आपको पता चल जाता है कि आपको कौन सा कुशन आ र से कुशन पर कम टाइम देना है उसके लिए सबसे जाए इंपॉर्टेश होता है कि आप सबसे पहले अपना पेपर पढ़ ले पंदर मिटना सही 10 मिनट लागा कि पढ़ ले लेकिन इस टाइम को आप कभी भी यह ना सोचे कि लिखना शुरू करते है आपको सबसे पहले खंड कभ है कहानी वेगर है लेकिन जो खंड कह है आपका उसमें आपका संस्क्रित है व्याकरण है निबंद है पत्र है यह सब जितनी चीजेश है वो सब आपका खंड कहा में आती है तो बच्चो बिदा टाइम गवाएं शुरू करते हैं हमारे खंड कह से पेपर आपका एकदम सेम टू सेम ऐसे ही आने वाला है तो पेपर आप अभी देख लिजे इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर के अंत तक आपको देखना है क्योंकि इसमें आपको सब कुछ जानकारी मिलेगी बच्चो ठीक है चली शुरू करते हैं पहला देखिए पहला कोश्चन दिख रहा होगा आपको सिक्षा का उद्देश निबंद के लेखक हैं इसी तरीके से आपके भी कोश्चन मिलेगा खंड कर उसमें सबसे पहले MCQ दिया रहेगा MCQ के टोटल आपको यहाँ पे जितने भी कोश्चन मिलेंगे उसमें चार आपशन दिये रहेंगे चार पे से किनी एक का जवाब सही होगा आपको वही अपनी कॉपी पे लिखना होगा ठीक है बचो तो जैसे जो हमारा सबसे पहला वाला है कि सिक्षा का उद्देश निबंद के लेखक है तो सबको पता है यह संपूर्णा नंद है तो इस पे टिक करके आगे बढ़ जाएंगे ठीक बचो फिर उसके बाद से अगला कोश्चन क्या है लल्लू लाल की रचना है ऑप्शन दिया हुआ है सुक सागर प्रेम सागर परिष्चा गुरू रानी केतकी की कहानी तो इसमें option number two सही है मैं यहाँ पे लिख रही हूँ आप क्या करेंगे copy में copy में अगर आपको question नहीं लिख रहा है कोई बात नहीं आप ऐसे लिखेंगे पहला पहला फिर पहले का क क क क क का कौन साप्शन सही है दूसरा वाला सही है न वहाँ पे लिख देंगे आप ऐसे सम पूर्ना नंद ठीक बचो यह मतलब पूरा आप लिखेंगे यह नहीं कि बस क क लिख करके second लिख के छोड़ दिया अगला क्या है परदा कहानी के लेखक है तो परदा कहानी के लेखक यश्पाल जी है इस पर टिक करेंगे मैं बस टिक करेंगे आपको एक्जाम में वो लिखना रहेगा आपकी कॉपी में ठीक अब आगे बढ़ेंगे चौथा कोश्चन है अवारा मसीहा की रचनाकार है तो आवारा मसीहा की रचनाकार विश्ण प्रभाकर जी है टिक करेंगे आगे बढ़ेंगे वान भट्त की आत्मकता की लेखक कौन है वान भट्त की आत्मकता की लेखक जो है मिया पर देखे चार option दिया हुआ है हजारी प्रसाद दिवेदी सही option है इस पर टिक कर देंगे तो बच्चो इस तरीकी से total आपके कितने question खतम हो गए total आपके 5 question खतम हो गए और अभी तक आपने जितने भी question देखे हैं वो सब आपके गद्य साहित से related पूछा गया था बच्चो जो भी 5 question होंगे सबसे पहले खंड कर में जो पूछा जाएगा वो क्या पूछा जाएगा गद्य साहित से related mcq होगा total 5 mcq होंगे अब उसके बाद जो अगला होगा वो आपका जो होगा वो पद्य साहित से related होगा ठीक है ये क्या था आपका गद्य साहित से related था इसके आगे आगे आपका पद्य वाला होगा तो बढ़ते हैं अंगले 5 questions की तरह यहाँ पे देखिए दूसरा रंबर कामाईनी किस यूग की रचना है तो कामाईनी आपका छायावादी यूग की रचना है इस पर टिक करेंगे आगे बढ़ेंगे फिर अगला प्रशन देखिए निमलिखित कवियों में से प्रगतिवादी यूग की कवी कौन से हैं तो प्रगतिवादी यूग के कमी रापनधारी सिंग दिनकरजी है इस पर टिक करेंगे आगे बढ़ेंगे अगला आपका है बच्चो कोशन तार सब तक का प्रकाशर वर्ष क्या है तार सब तक कौन से वर्ष में प्रकाशित हुआ था तो इसका उप्शन उननीस सो तिरालिस है ठिक इसको टिक करेंगे आगे बढ़ेंगे फिर देखिए घर चौथा कोशन क्या बोला है द्रिवेदी यूग की रचना नहीं है इसमें ये पताने कौन से द्रिवेदी यूग का है तो प्रिप्रवास भी द्रिवेदी यूग का है और आपका ये साकेद भी द्रिवेदी यूग का है भारत भारती भी है बस का माईनी नहीं है छायवादी यूग का है का माईनी है वह सब जानते हैं चिप्छल्च यहां हम देखें कि एम सी क्यू वाले कोशन से खें uni कि वह सब उक नमबर के थे यह ज्या साय जानते हैं यह सारे कोशन वाले कोशन आपने देखते हैं यह जा बमक्नograph साहित की बात के तो टोटल यहां पे 10 नंबर का अपका कॉश्चन कम्टीट हो जाता है अगला आपका 30 नंबर कोश्चन होता है शुरू और यहां से अब आपके व्याख्या वगर वाले शुरू होते है तो पहले तो आप नंबर देख लिए टोटल 10 नंबर का आता है इसमें 2 का मतलब कि एक ऐसे बाद का अघुशन दो नम gonna 5 5 कोश्षन तोपांच नमबर कहो अब देखे यह ठीक सब्सक्राइब देख infect अगर आप दूसरे वाले का करेंगे एस परिटर में अच्छू को इनैना ओटर देना हो गा भी आपको एक्जाम है बचो इसके लिए आपको ये करना है कि जो वाला आपको गध्यांस अच्छी तरीके से आ रहा हो जिसके आपको रचाईता है अच्छे से पता है चाप्टर अच्छे से पता है आपको वही वाला करना है ये नहीं कि थोड़ा सभी जिसमें वह वाला करन आपके पास option है तो उस option का भरपूर इस्तमाल करिए ठीक बच्चो अब जैसे कि ये आपका इसमें आपने मालीज आपने दूसा वाला चूस कर लिया ठीक अब यहां पे देखे बच्चो आपके पास अथवा का option दिखा है तो आप कोई भी कर सकते हैं मालीज आपने दूसा वाला चूना ठीक अशोक का फूल उसी मस्ती में हस रहा था यह पूरा आपने paragraph चुना यहां से यहां तक की है जो ठीक अब यह सबसे पहले तो आपका आएगा पहला प्रश्ण उप्यूक्त गद्यांश का संदर्ब लिखे संदर्ब लिखना बच्चो मेरे प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है आप पर जाकर कर उसका शॉर्ट ट्रिक देख सकते हैं मैं आपको यहां पर शॉर्ट में बता दे र तो आप वो वीडियो जरूर से जा करके देखिए जिसमें मैंने संदर्ब लिखने का ट्रिक बताया हुआ है उस एक ट्रिक से आप सारे संदर्बों को चुठी में लिखना सिंख जाएंगे ठीक बच्चो आगे बढ़ते हैं आगे देखिए आपका कहले है रिखांकित करना होगा पूरे परग्राफ का है आप नहीं करेंगे थे ऊज़ान से इसमतिमें इस क्षाबर पांडित संदर्ब होगा है तुए इस परग्राफ को पढ़के आप इन सब अन्प्रस्पन का उत्र बताएंगे ठीक है यह सारे प्रश्ण आपके दो दो नंबर के होंगे, यानि कि आप एक प्रश्ण अगर आप सही लिखते तो आपके दो नंबर पक्ते हो जाते हैं, तो इस तरीके से यह आपका पूरा भाग 10 मार्क्स का सुनिश्चित हो जाता है, अब बढ़ते हैं हमारे अगले भाग पे, जिस तरीके से गद्य का खतम हुआ है, उसी तरीके से पद्य भी आता है, पद्यांश की व्याख्या करने के लिए आता है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दिये गए पद्यांश आधारित प्रशनों के उत्तर दीजे, मतलब कि यह एक पद्यांश दिख रहा है, इसके नेक्स्ट पेच पेश पे एक और पद्यांश है, उन सभी में देखे, पांच कोश्चन है, हर एक कोश्चन दो-दो नमबर का है, टोटल यह दस नमबर का होता है, ठीक बचो, यह देखे, यह एक पद्यांश और पद्यांश आपका, मैं आपको दिखा दे रही हूँ, अथवा करके आता है, कभी भी ऐसा नहीं देता है, कि एक सिंगल देदेगा, तो आपको घबडाने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे देखिए अत्वा करके दिया हुआ है यहाँ पे यह देख सकते हैं यहाँ पे अत्वा करके दिया हुआ है चाहे आप वो लिखे चाहे आप यह लिखे तो मालिज आप यही लिख रहे हैं तो यहाँ पे आप संदर्ब लिखेंगे व्याख्या करेंगे रेखांग के तरणिश की व्याख्या करें, रेखांगे तरणिश कहां से, यहां से ले करें, यहां तक है, तो आप इतने का व्याख्या करेंगे, फिर देखिए, यहां पर तीन प्रशन है, और तीनों प्रशने के आप उत्तर देदेंगे, टोटल आपके दो-दो नंबर के सारे questions होते हैं, इस तरीके से टोटल आपका किता हो गया, यहां तक आपका पेपर, अब बच्चो टोटल टोटल तीस नंबर का पूरा हो चुका है, दस नंबर का MCQ, दस नंबर का गध्यांच, और दस नंबर का पध्यांच, तीस नंबर का आप कवर कर चुके हैं, अब बढ़ते हैं अगल होगा कोई भी एक सिंगल नहीं देगा आपको तीन ऑप्शन दिये रहेंगे यहां पे भी देखिए निमलिखित में से किसी एक लेखा का साहितिक पर्चे देते हो इंकी प्रमुक रचना को लेकिजे यह टोटल बच्चों पांच मांक्स का होता है मतलब कि अगर आप साहितिक पर्चे दे रहें तो उस पे तीन नमबर और प्रमुक रचना का वर्णन कऱे रहें उस पे दो नमर टोटल टोटल पांच नमब और यहां पर दीखिए शब्द शीमा भी निर्धारिट की हुई है तो सब्द शीमा आपके कितनी होनी चाहिए 80 से जादा में आप नहीं लि अचारे हजार प्रसाद दिवेदी पर आ रहा है तो आप इन पर लिख दीजे जो आपको समझ में उस पर लिखे लिकिन जो आपको अच्छे से आता हो जिनकी द्रचना है आपको अच्छे से पता हो बचो उसी को लिखिएगा इस वीडियो को भी जरूर देखेगा अब देखे यहां पर आपके पांच नमबर पूरे होने के बाद अगला के आता है कवियो का तो कवियो में देखिए तीन ओप्शन दियो हैं तीन में से किसी एक प्याप लिख लेंगे वही है पांच नमबर और सब्द सीमा असी है यानि कि पांच नमबर उपर के पांच नमबर नीचे के टोटल कितने होगे दस नमबर यहां तक बच्चो आप देखे आपका चालिस नमबर कवर हो चुका है पेपर का चालिस नमबर बच्चो बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट होता है इतना अगर आपने कर लिया आप पास हो अब सबजाए हिंदी के पेपर में ठीक बच्चो इतना करने के बाद ही अभी तो आपका आधा पेपर भी नहीं खतम हो चालिस नमबर भी खतम हो चुके है तो यहां तक का पोशन आपको अच्छे समझ में आगे और कोई भी चीज़े टफ नहीं थी सब में आपको ऑप्श ठीक है बच्चो यह रेखे बच्चो छटवा प्रशन आपका क्या है बहादू रथो पंचलाइट कहानी के उद्धे से पर प्रकास डालिए अधिक्तम सब्दसीमा इसमें भी दिया हुए असी मतब सब्दसीमा जहां पे आपको दे दे रहा है वहां पे आपको अपने ज़ प्रशीश करिए एक दो पेज में खताम हो जाए उससे ज़्यादा नहों आप देखे कहानी जितने भी आपके चाप्टर में है उनमें से अथ्वा करके ही देगा और कहानी का उद्धे से ही देता है और उन दोनों में से किसे एक को ही देगा लिखने के लिए ठीक है लपस में चार में से किनी दो को देगा अथ्वा करके देगा बच्छो अथ्वा में यानि दुनों में से किसी एक को लिखना होगा ये भी आपका यहां पर देखे पांच मार्क्स का होता है पांच मार्क्स का अब अगला देखेंगे यहां भी देखे तीन एक तरीके से दे जाए ठीक बचो मतलब अगर आप दो कहानी अच्छे से पढ़ लिये हैं अगर आप बहादूर पढ़ लिये हैं तो अगर देखिये चारी है बहादूर पंचलाइट लाटी और धुरुवयात्रा चार में से तीन तो आई जा रहा है तो कोई एक अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो भी कोई बड़ी बात नहीं, आप एक को छोड़ सकते हैं, अथवा करके कि यहां पे option दिया हुआ है, ठीक है जो तो यहां पे आपको smart approach लगाना होगा पढ़ाई करते टाइम पे, कहानी में सबसे पहले क्या करिए, जो दो एकदम easy लग रहा है, उनको एकदम अच्छे से याद करेंगे, आप दो अच्छे से याद करेंगे, और एक को plan B की तरह आप रख लीजें, ठीक, क्योंकि अथवा करके option दिया रहेगा, अगला प्रशन क्या होगा, अगला प्रशन जो होगा, वो आपके खंडेकावे वाले भागे से होगा, और इसमें भी 80 word की जो सब्द सीमा है, वो निधारित होगी, और इसमें भी marks देखी, कितने हो, 5 marks का ये भी है, 5 marks का पहले वाला भी था, 5 marks का ये भी है, इसमें भी अथवा करके पूसता है, अथवा करके देखे, इसमें क्या लिखा हूआ है, शमन कुमार खंडेकावे के नाया का चरिचित्रन कीजीयै, और या फिर वो चरिचित्रन करने को आ जाता है या तो फिर क्या कर रहता है कि किसी एक खंड मतलब कि बहुत सारे चीज आपका जो सलेबस होता है बच्चो खंड काव्य वाला वो डिवाइड होता है मतलब वो रीजन के हिसाब से होता है जैसे जो गोरकपूर है उसमें अलग होगा कानपूर में अलग होगा और आपके लखनाओं में अलग होगा आजमगड़ में अलग होगा तो सब रीजन के हिसाब से डिवाइड होता है ठीक बच्चो तो यह जो आपका है शवन कुमार है उसका मैं आपको बता दे रही हूँ यह कौन से रीजन से डिलेटेड है आप उसी के हिसाब से देखेंगे इसके उपर मैं एक वीडियो बना दूंगी थाकि बच्चो को क्लियर हो जाए ठीक जैसे कि एक आपने सुना होगा रश्मी रथी है रश्मी रथी बच्चो आपका मुझफर नगर शामली बुंदल शहर मतुरा वारान सी इन सब से गोरकपूर आगरा गाजीपूर बरेली ठिक यहां पर देखेंगे आपको सारे मिलेंगे अथ्वा अथ्वा करके सम मिलेंगे यहां पर देखेंगे शावन कुमार रश्मी रथी मुक्ति यग्य त्याक पती त्याक पती यह गोरकपूर आगरा बरेली सुल्तानपूर लखी इंपूर गॉंडा इन लोगों के लिए है फिर आलोक वृत सत्तिकी जीत मतलब जो आपके रीजन का है वही आपको लिखना है अब जैसे मालीजे जो गोरकपुर का बच्चा है वो इस चौथे वाले कोश्चन को अटेम्ट करेगा चौथे वाले कोश्चन में भी देखिए उ आपको भी उस वाले प्रश्चन पर जाना और अथ्वाले उप्शन में से किसी एक को कर लेना है वच्चो ठीक अब देखिए आगे बढ़ेंगे अब यहां पर आपका खंड का समाप्त हो चुका है यहां पर अगला खंड खा शुरो गया है तो यहां पर खंड का समाप्त ह चुका है आपने साफ साफ देखा MCQ आपका कितने नंबर का था बच्चो दस नंबर का था फिर आपका व्याख्या था कितने नंबर का गद्यांस का दस नंबर का था फिर पद्यांस वाला था दस नंबर का था फिर आपका जीवन पर्चे था कितने पांच पांच नंबर के होगा जो टोटल टोटल 50 माक्स का होगा और इस तरहिंगे से आपके पूरे होंगे तो खंडख को शुरुआत करते हैं ठीक है बचो यहाँ पे देखिए खंडख को शुरू हो चुका है खंडख में जो आपको सबसे पहला भाग होता है वो आपके संस्कृत भाग से लिया जाता है देखिए यहां पे आपको सबसे पहले मिल गया दिये गए संस्कृत गध्यांसों में किसी एक का संदर्व सहीत हिंदी में अनुवात करना यह टोटल आपका कितने नंबर का है साथ माक्स का है ठीके बच्चों दो नंबर आपको किस पर मिलेगे संदर्व और पांच नंबर आपका अनुवात करने मिलेगे यहां भी देखिए अथ्वा करके दिया हुआ है मतलब कि आपको यह लिखना या तो यह लिखना है यह आपका महामना मालविया में से है या तो आप इसको लिख लिजे या तो आप इसको लिख लिख लिजे हंस राजवाला ठीक तो आपको जो सही लगे आप लिख सकते हैं साथ नंबर आप यहां पर अपने पक्के करवाएंगे अब आगे बढ़ेंगे आगे देखिए, आगे आपको slook का अनुवात करना ओगा, यह तो आपका एक तरीके समझ यह गद्याश था, अब आपका slook जाता है, slook या पध्याश दोनों एकी चीज़ होता है, ठीक, sanskrit में slook ही बोलते हैं, पध्याश भी बोल सकते हैं जो आप कमन करें, यहाँ भी सकते हैं वो आपको जो अच्छे तरीकी स्यार होगा आप उसको करिएगा बच्चो अब यहां पे देखिए तो आपका इनी दोनों को मिला करके टोटल 14 नंबर का यहां पे खतम हो चुका है संस्कित भाग से टोटल 14 नंबर का कोश्चन आता है यहां पे 14 नंबर फिनिश हो च इस बाल में काला होना टका सा जवाब देना तलवार की धार पर चलना तो इन तीनों में यह जो आपको अच्छे से आ रहा होगा उसका अर्थ लिखे गा और अर्थ लिख करके इसका वाकिय में प्रयोप कर दीजेगा ठीक है बच्चो अब आगे बढ़ेंगे प्रशन प्रश्ण की निया तो आपको कर सकते हैं और ऐसा होगा कि नहीं चार में से एक आपको आणा रहा हो आज जरूर आएगा आप कर सकते हैं ठीक बच्चों यहाँ पर आपके दो नंबर पूरे हो जाते हैं अब देखें आगे दसवा क्या है अब पठिद गध्यांज के अधार पर निम्लखित प्रश्णों का उत्ता दीजे, मतलब यह क्या होता है बच्चों की इसमें एक unseen पैसे देता है, जिसको आजो आपके syllabus में कहीं आपको नहीं मिलेगा, वो ऐसा रेंडम ही दिया जाता है, वो बच्चों को उसको उसी टाइम दिखा जाता है, और उसी में से पढ करके प्रश्णों के जवाब देने होते हैं, अप ठित का मतलब यहीं हुआ, कि वो आपके syllabus में कहीं आपको नहीं दिखेगा, और बस आपको उसी टाइम पढ़ना और उसके जवाब देना, उसके लिए देखिए आपको टोटल यहाँ पे दो नमबर के दो कोश्चन और एक नमबर का एक कोश्चन, मतलब टोटल पांच नमबर का देखा जाया, तो यह होता है, इसमें भी ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ एक ही मिलता है, यहाँ भी देखी अथवा करके आया हुआ है, अथवा करके आया है, इसका मतलब यह है कि एक आप्शन और मिलेगा, आप इन द बाराता कोश्चन, बच्चो, तो यहाँ अगर आप करेंगे तो पांच नमबर आपके पक्ते हो जाएंगे, यहाँ तक आप जो भी पेपर देखा रहे हैं बच्चो, maximum कोश्चन आपको अत्वा-त्वा करके मिल जा रहे है, या ऑप्शन करके मिल जा रहे है, मतलब क्या है, मतलब बहुत बड़ा benefit आप लोगों के लिए कि एक चीज नहीं दिया हुआ है यहाँ पर आप अपने interest के हिसाब से अपने knowledge के हिसाब से चीजों को लिख सकते हैं तो ऐसा नहीं है कि हिंदी के paper में 95 आप स्कोर ने कर सकते हैं और paper ऐसे ही आएगा आप लिख करके लिए लिजे paper अगर आपको आजी पता चल गया आपको आजी से अपना approach पता चल गया कि आपको क्या करना है कैसे करना है तो वहाँ पर जो time waste होने वाला था approach देखने का वो time waste नहीं होगा वही time आप अपने लिखने में लगाएंगे सोचने में लगाएंगे अंसर को बहतर करने में लगाएंगे और paper आप फोड करके आएंगे 95 प्लस लेकर करके आएंगे आपको दिया हुआ है कि इन में से किसी एक का आपको लिख देना है यहां पर देखिए वसन व्यसन अब यहां पर चार option दिया हुआ है चार option में से जिसका आपको लग रहा है कि हाँ ये option सही है उसका आपको टिक लगाना है यहाँ पे चार option दिये हैं विवश और व्याकुल, कवच और भोजन, वस्तर और आदत, विस्तार और आवधी फिर अगला आपको question क्या दिया हुआ, अम्बुज और अम्बुद, तो इसी तरीके से आपको यहाँ पे लगभग लगभग दो question दिये रहा है, उन में से आपको जो सही option है वो लिख देना रहा है, ठीक है बच्चों, अब अगला आपका question है, निमलिखित सब्दों में से किस एक सब्द का दो अर्थ लिए, एक तरीके से यह सिनोनिम वाला पार्ट होता है, समना अर्थी वाला पार्ट होता है, किसी एक सब्दों को छाटिए, जैसे कि आपने विदी छाट ली, तो विदी का क्या होता है, कानून होता है, या फिर नियम होता है, दो हो गया, बस खतम आपको दो नंबर मिल गए यहाँ पे उपर भी आपने दो सही के लिए दो नंबर यहाँ भी मिल गए ठीक तो यह चार हो गए आप देखे आगे निमलेखित वाकयांशों के लिए एक शब्द का चैन करके लिखे एक शब्द का यहाँ पे भी option दिया जो आँखों के सामने हो नेत्र सम्मुक प्रत्यक्ष आँखों के आगे या प्रतेक आँख तो इसका प्रत्यक्ष ही होता है जो आँख के सामने हो ठीक अब देखे जानने की इच्छा रखने वाला तो जानकार ज्यानी जिग्यासु या बुद्धिमान तो जिग्यासु होता है जानने की जो इच् इस टाइप में एक और question आपका आता है, देखिए, निम लिखित में से किनी दो वाक्यों को शुद करके लिखें, option कितने दियो हैं बच्चों, option दिये हूँ है 4, लिखना कितना है बच्चों, लिखना है सिफ 2, नमबर कितने, नमबर है आपके 2, तो आप देखिए, तुम तो कुरसी पर बैठे हैं, तो इस सरोवर में अनेको कमल खिलते हैं, संमेलन में कवित्री ने भाग लिया है, जो आपको सही लगए आप लिख सकते हैं, थिक है, बच्चों, सिफ 2 ही लिखना रहता है, तो जाड़ उटेंशन करने की ज़द नहीं, जो सही लगए कि आप वो लि फिर देखे, अगला पार्ट है आपका अगला पार्ट जो आपका होता है वो रस, छंद, अलंकार doğr वीरस यहाशस होगी फिर देखे, अलंकार में इसाथ, आपको अच्छे से एकजामपल के साथ आँराओगा, लिखेंगे छंद में भी दोहा सोड़ता सब में अथ्वा करके दिया हुआ है तो घबडाने की कोई जरूत नहीं है आप चाहेंगे तो आपके जो सलेबस उसमें से एक रेड्यूस कर दीजेगा बागी सब पढ़ लीजेगा एक्जाम में अगर हुआ गया तो अथ्वा करके तो आए गई आएगा तो आप उसको मत लिखिएगा छोड़ दीजेगा दूसरे वाले को लिख लिजेगा ठीक बचो अब यह देखा जाए तो यहाँ पर आपके 6 नमबर कंप्लीट हो गए अगला जो है आपका वो 13 वा कोशन होता है और यह सेकेंड लास्ट कोशन है क्योंकि उसके बाद एक और कोशन फिर आपका पेपर खतम होता है देखें तेरह हुआ कोशन में आपका क्या दिया हुआ है आवेदन पत्र प्रात्ना पत्र यहाँ भी आपका अथवा करके आपको आप्शन मेरेगा आपको जो सही से आ रहा होगा पत्र लिखने में आप वाला उप्शन फूश कर लिजगे जैसे पहला लिखा हुआ है बैंक में खाता खोलने के लिए बैंक प्रबंदन को आवेदन या प्रात्ना पत्र दूसरा क्या लिखा हुआ है सहर में फैली संक्रपन बिमारी की तरफ जिला अधिकारी का ध्याना करशित करने के लिए आवधियन पत्र या प्राथना पत्र तो पहला तो एक तरीके समझ यह काम करवाने के लिए और दूसरा का ध्याना करशित करने के लिए तो जो आपको अच्छे तरीकी से समझ में आप लिख पाएं आप उस option को चूज करके लिख लेंगे ये total आपका होता है बच्चो 6 नमबर का दो नमबर जो होता है वो आपका जो main उपर का part होता है जिसमें आप address वगरा लिखते हैं जो सब पर होता है और चार नमबर आपके body वगर आपके होता है जो आप क्या content लिख रहे हैं ठिक बचो तो ये total 6 नमबर का आपका complete हो जाएगा अब आपका जो अंतिम प्रश्ण होता है वो होता है निबंध को और ये total 9 नमबर का होता है मतब कि काफी बड़ा होता है 2 प्लस 7 ये एक तरीके से 2 होता है आपके रूपरेखा पर जिसमें आप प्रस्तावना प्रकार और उधारन फिर उपसंहार ये सब पूरा लिखते है वो सब होता है और 7 नमबर आप उस पे क्या content लिख रहे है इस चीज़ पे होता है तो ये जो प्रस्तावना प्रकार उधारन के सब तो जो रूपरेखा बना है वो जरूर लिखते है उस पे आपको नमबर एक्जामनर तुरन दे देगा निबंध कोई भी लिखिए आप ची पांच में से आप किसी एक को करना है देखिए पहला option क्या है देश में विरुजगारी की समस्या आतंगवाद की समस्या समधान विच्छार उपन का महत्व या फिर लास्ट के दो क्या है विद्यार्थी और राजनीती या देश की समृद्धी और विकास में समाचार पत्र की भूमिका तो माली जाप यही कर लीजेगा सबसे आसान देश में विरुजगारी की समस्या या फिर विच्छार उपन जो आपको आसान लगे जो आपको लग सकता है कि आप अपने शब्दों में अच्छ तरीके से लिख सकते हैं तो बच्चो इस वीडियो से आपको समझ की वीडियो चाहिए होगी उसको भी जरूर मेंशन करिएगा कि माम इस चीज़ की वीडियो बनाई है ठीके बच्चो थैंक्यू सो मच